नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत अपने पंचायत के किसी वार्ड में हुए कामों एवं उस पर हुए खर्च की जानकारी के लिए RTI कैसे लगाएँगे, जिससे कि अपने पंचायत में हुए वार्ड में भ्रष्टाचार की खुलासा हो सके, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, नए हैं, वो अवश्य लाल कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे जिससे हर भारतीय, हर नागरिक को अपने अधिकार की जानकारी हो सके तथा वे अपने पंचायत के वार्ड पर हुए कार्यों एवं उस पर हुए खर्च की जानकारी आसानी से ले सके तथा हो रहे भ्रष्टाचार का खुलासा भी आसानी से हो सके। क्योंकि हमारे ही पैसे से, हमारे ही टैक्स जो हम लोग देते हैं, उस पर ही सारा खर्च होता है, उसके ही पैसे से हम लोगों का कार्य किया जाता है और कहीं कहीं मनमानी ढंग से कार्य किया जाता है। कहीं यहाँ तक हो जाता है कि कार्य कागजात पे तैयार है लेकिन स्थल पर कोई काम नहीं हुआ है। इसलिए हम सभी को जागरूक होकर अपने अपने क्षेत्र के पंचायत के वार्ड सदस्य की जानकारी अवश्य लें। तो चलिए, किस प्रकार RTI लगाएँगे, आप लोग अवश्य पूरा बिना स्किप किए है देखेंगे। तो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रपत्र को भरेंगे। इस सादे कागज़ पर भी भर सकते हैं या फॉर्म आता है फॉर्म भी भरेंगे या टाइप करवा लेंगे। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, प्रखंड कार्यालय, अपने ज़िले के प्रखंड में जहां कार्यालय है उस कार्यालय का यहाँ नाम दे देंगे। अपने ज़िले का नाम अवश्य लिखेंगे। विषय RTI act 2005 के तहत सूचनाएं उपलब्ध कराने के संबंध में पहला अपना आवेदक अपना नाम लिखेंगे, पिता का नाम लिखेंगे, दूसरे में अपना पूरा पता पिन कोड सहित लिखेंगे। मांगी गई सूचनाएं, पहला वर्ष 2020 से 2021, आप जिस भी वर्ष या जितने भी वर्ष की मांग कर सकते हैं आप यहाँ कर सकते हैं। एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, पाँच वर्ष या एक पंचवर्षीय में भी हुए <clears throat> पंचायत, अपने पंचायत का नाम लिखेंगे यहाँ। जिस भी पंचायत का आपको सूचना चाहिए उस पंचायत का नाम के पूरे वार्ड में कराए गए सभी कार्यों की सूची दें, जिसमें निम्नलिखित जानकारी होनी चाहिए।
पहले में जानकारी लेंगे कार्य का नाम, दूसरे में कार्य का संक्षिप्त विवरण, तीसरे में कार्य के लिए स्वीकृत राशि, चौथे यह राशि किस मद से दी गई है, पांचवा कार्य स्वीकृति होने की तिथि, छठा कार्य समाप्ति होने की स्थिति, सातवां कार्य करने वाले एजेंसी का नाम, आठवें कार्य शुरू होने की तिथि, नौवें कार्य समाप्त होने की तिथि, दस कार्य के लिए ठेका किस दर से दी गई है, ग्यारह में कितनी राशि का भुगतान किया जा चुका है, बारह में कार्य के रेखा चित्र की प्रमाणित प्रति, तेरह में इस कार्य को करने का निर्णय कैसे लिया गया है। इस प्रकार हम लोग अपने अपने वार्ड के हुए कार्य एवं उस पर हुए खर्च की जानकारी आसानी से ले सकते हैं। RTI लगाकर अपने अपने ब्लॉक में RTI लगाएंगे। दूसरा है, उपरोक्त सूचनाएं उपलब्ध कराए जाने के बाद यह सुनिश्चित कराने के लिए दी गई सूचनाएं पूर्ण है। इस कार्यों से संबंधित सभी मेजरमेंट बुकों तथा वर्क ऑर्डर रजिस्टर का निरीक्षण भी करना चाहता हूं। कृपया मुझे दिन, समय तथा जगह की सूचना भी दी जाए जब मैं निरीक्षण के लिए आ सकूं। कभी-कभी शिकायत होती है कि जो भी सूचनाएं दी जाती है वह सही सूचना नहीं होती है, कुछ छिपाकर सूचनाएं दी जाती है, या कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कार्य का निष्पादन नहीं किया गया लेकिन उससे संबंधित सूचनाएं दी जाती है। इस स्थिति को जानने के लिए आप लोग अपने क्षेत्र के ब्लॉक में अपने वार्ड से संबंधित जो भी रजिस्टर्ड हो, रजिस्टर बना हो, जो भी हो, उसका निरीक्षण भी आप लोग कर सकते हैं सूचना के अधिकार अधिनियम के तहत। तीसरा, सभी दी जाने वाली दस्तावेजों की प्रमाणित छाया प्रति दी जाए। यह अवश्य लिखेंगे, जो भी दस्तावेज आप मांगेंगे या जो भी सूचनाएं दी जाएगी वो सभी क्या होनी चाहिए, प्रमाणित होनी चाहिए। चौथा, किसी भी सूचना के लिए बिहार में दस रुपये का शुल्क रखा गया है। जो बीपीएल धारी हैं वो निःशुल्क सूचना ले सकते हैं, उन्हें राशन कार्ड लगेगा। शुल्क के रूप में आप भारतीय postal order, non judicial stamp या बैंक ड्राफ्ट दे सकते हैं। अपना हस्ताक्षर करेंगे तथा स्थान का नाम लिखेंगे जहां से आप बिलोंग करते हैं, डेट दे देंगे, अपना मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, आपकी स्वेच्छा अनुसार। इस प्रकार अपने क्षेत्र में हुए कार्यों की सूचना आप लोग अवश्य लें, जिससे हो रहे भ्रष्टाचार का खुलासा आसानी से हो सके। जय हिंद।